हेलो फ्रेंड, मैं हूँ उषा धुर्वे अमरावती से। वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो ये है कुछ पिछले winter season का नज़ारा जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, जो मुझसे जुड़े हुए हैं एक साल से, तो उन्हें पता होगा कि मेरे गार्डन में कौन से कौन से फ्लावर्स थे। लेकिन जो अभी अभी आ, मेरे चैनल से जुड़े हैं, जो मुझसे जुड़ रहे हैं, उन सारे लोगों के साथ ये मैं कुछ winter season का नज़ारा शेयर करना चाहती हूँ। और साथ ही साथ मैं ये बताना चाहती हूँ कि आपको कौन से फ्लावर winter season में लगाना है। तो सबसे पहला और मेरा पसंदीदा फ्लावर है पिटूनिया। तो इसमें बहुत सारे कलर्स आते हैं और ये इतने क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है कि बस पूरा गार्डन आपके फूलों से भरा भरा रहता है। तो चार पाँच महीने ये फूल खिलते ही रहते हैं। और मेरे पास एक डबल पिटूनिया जो मैंने सीड से जर्मिनेट किया था, तो वो तो सबका अट्रैक्शन रहा मेरे winter season गार्डन का। और साथ ही साथ ये इतने क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहा था कि आपको मैं क्या बताऊँ, हर एक गमला बिल्कुल बुके जैसा लग रहा था। सेकंड नंबर पर है गुलदाउदी, जिसे शेवंती कहते हैं, क्रिसेंथेमम कहते हैं। तो ये है कुछ उस वक्त का नज़ारा और मैंने पार्टिसिपेट किया तो मैं आ, मुझे ये आ, कुछ ट्रॉफीज़ भी मिली थी। तो यानी पूरे फ्लावर्स तो नहीं खिले हैं, तो ये है शेवंती। और उसके बाद तीसरे नंबर पर है जिरेनियम, जो बहुत ही प्यारा फ्लावर दिखता है। तो इसके मेरे पास कलर अभी मुझे याद नहीं है, लेकिन बहुत सारे कलर शायद दस कलर मेरे पास थे। और इनके seeds यानी शुरू से ही इतने seeds बनना शुरू हुए थे। और मैंने पहले तो संभाल के रखे, लेकिन बाद में जब एक आध दो बार बीच में बारिश हुई तो उन सारी बारिश में मेरे बीज भीग गए थे, लेकिन कुछ मैंने संभाल के रखे थे। और अगली, अगला नंबर है विंका का, जो सबसे मेरा फेवरेट है और मेरे पास इसके इतने सारे कलर हैं, मैंने कभी गिने भी नहीं। और जैसे जैसे ऐड होते गए तो ऐसे वैसे वैसे ये सारे कलर्स मैंने अपने गार्डन में ऐड किए, लेकिन अभी मेरे पास इसके कोई भी seeds नहीं है। फिर से मुझे बुलाने पड़ेंगे Govind Bhai से। और उसके बाद है ये टोरेनिया, इसका कोई वीडियो नहीं है मेरे पास, लेकिन देखिए एक ही छोटे से पाँच इंची गमले में इतने सारे फ्लावर्स, देखिए इसकी मैंने पिंचिंग करी थी और कितनी क्वांटिटी में फ्लावर है, तो ये भी आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है पेंटाज, तो पेंटाज ये परमानेंट प्लांट है और साल भर फ्लावरिंग करता है। तो इस तरह से इसके मेरे पास छः कलर थे और इससे इसका एक ही प्लांट मेरे पास बचा हुआ है, ये कलर। तो ये मेरे पास साल भर से फ्लावरिंग कर रहा है, तो ये भी आप ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद आगे चलते हैं और अगला है जिनिया। तो जिनिया में बहुत सारी वैरायटी मिलती है। और उसके बाद ये है इम्पेशंस, जिसे ब्लॉसम भी कहते हैं। तो इसके तो इतने प्यारे फ्लावर्स लगे थे, देखिए इस तरह से हर एक गमला यानी पूरा फूलों से भरा हुआ।
तो इसके भी मेरे पास शायद पाँच या छः कलर होंगे और इसमें शेडिंग में भी दो प्लांट मेरे पास थे। और अगला प्लांट है कैलेंडुला का, तो इसका तो बहुत ही प्यारा कलर मेरे पास है। इसका कोई वीडियो शायद मेरे पास नहीं है। और उसके बाद है डॉग फ्लावर, तो ये डॉग फ्लावर भी बहुत ही क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है, तो आप इसे भी winter season में लगा सकते हैं। तो अगला नेक्स्ट प्लांट है ये है तो ये है पैंजी। तो इस पर भी बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर्स आते हैं और इसके साथ मैं ऊपर गोविंद भाई के पास जो रेट है वो भी आपको यानी ऐड करूँगी उसमें। और उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्लांट की तरफ, वो है वर्बीना। तो इतने सारे कलर मेरे पास थे और इसके इतने सारे सीड्स थे, लेकिन मैंने तीन चार बार seeds लगाए हैं अभी। ये तो मेरे सारे घर के ही हैं, लेकिन घर में कंस्ट्रक्शन का काम शुरू होने की वजह से कई सीमेंट से कई बार मेरे जो जर्मिनेट हुए seeds है वो ख़राब हो चुके हैं। तो अब ये मेरा यानी फोर्थ यानी चौथी बार होगा। और इसके बाद है ये है डियांथस। तो डियांथस में तो बहुत ही प्यारे प्यारे कलर आते हैं। तो ये सारे कलर मेरे पास थे और ये मैंने कुछ जो मेरे पास कलर नहीं थे जैसे ये वाला, तो ये मैं नर्सरी से लाई थी और बाकी जो कॉमन वाले थे वो मैंने सीड से जर्मिनेट किए थे। तो इस तरह से ये हुआ। उसके बाद है गिलार्डिया, जिसे आ, क्या कहते हैं, एक, एक सिंपल सा नाम है कुछ आ, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। तो ये भी इसकी एक अलग वैरायटी है गोविंद भाई के पास। तो ये सारे seeds मैंने गोविंद भाई से लिए थे। और अगला प्लांट है गजानिया का। तो देखिए इसमें इतने सारे फ्लावर्स आए हुए हैं हर एक पौधे पर, और ये बहुत लॉन्ग लास्टिक प्लांट है, यानी समर में भी चलता है। और मेरे पास ये प्लांट बचे थे, लेकिन मैंने फिर भी यानी नहीं रखा क्योंकि मेरे पास समर में रखने के लिए जगह नहीं थी। और उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है, ये है बिगोनिया का। तो ये भी इसके सीड से भी जर्मिनेट किया जाता है और आपको ये नर्सरी से भी मिल सकता है। तो अगर आपको नर्सरी में नहीं मिल रहा है तो आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और ये भी भारी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है। उसके बाद है ये मेरा कलांचू, प्यारा सा कलांचू। तो ये कलांचू तो सबने देखा होगा। तो इसके आपको नर्सरी से प्लांट लाने होंगे। तो ये भी winter season का फ्लावर है, लेकिन ये बहुत ही देरी से फ्लावरिंग करता है। जैसे जनवरी से शुरुआत होती है इनमें कलियाँ बनना, और बाकी सारे फ्लावर्स तो समर तक चलते हैं। तो इस तरह से ये हुआ कलांचू। जो सारे जो मेरे ये पौधे हैं ये सिर्फ पाँच इंची या सात इंची पॉट में लगे हुए हैं। हर एक गमला देखिए बिल्कुल छोटा सा है, ये तो सिर्फ पाँच इंची था। और इसके सारे कलर्स मैंने नर्सरी से अभी लाए हैं क्योंकि मुझे फिर से इतनी फ्लावरिंग पानी है, तो इस वजह से मैंने आ, इसमें और कलर ऐड किए हैं। तो देखते हैं इस बारिश में कौन से बचे हैं या नहीं। और ये येलो, इसके तो बहुत ही प्यारे प्यारे कलर है। तो ये सारे प्लांट हुए।
तो ये सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है और इसकी कटिंग आप जैसे चाहो लगा सकते हैं, कोई रूटिंग हार्मोन लगाने की ज़रूरत नहीं, कहीं पे भी आप ऐसे ही लगा दो तो ये लग जाती है। और देखिए कितने सारे फ्लावर हर एक पौधे पे बिल्कुल गुच्छों में आपको दिख रहे हैं। और एक बार ये फ्लावर जब खिल जाता है, ये तीन महीने रहता है, बिल्कुल गुलदाउदी की तरह। पहला फूल जो खिलता है वो आखिरी तक यानी तीन चार महीने तक वो फूल वैसा ही रहता है। तो ये हुआ एक कलांचू और उसके बाद है लैंटाना। तो लैंटाना के मेरे पास पाँच कलर है तो ये है रेड, पर्पल, वाइट, येलो, इस तरह के शेड है मेरे पास। और अगला प्लांट है लिसियांथस का, तो ये लिसियांथस भी सीड से लगाया जाता है, तो ये भी आप बुला सकते हैं। इसमें भी आपको बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे। तो कुछ ये भी कलर है और ये कुछ आपको मिल जाएंगे, Govind Bhai के पास ही मिलेंगे और उनका नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। और ये है वेनेडियम मिक्स। तो इस तरह से और भी बहुत सारे seeds मैंने इस बार नए अपने गार्डन में ऐड किए हैं। तो वो है इम्पेशन, ये तो मेरे पास थे लेकिन वो प्लेन में थे, ये लेकिन स्टार में। और उसके बाद ये हॉलीवॉक स्टार डबल मिक्स, ये भी मैंने अपने गार्डन में अभी इसके भी seeds मंगवाए हैं। और इसका प्राइस देखिए, एसपी यानी अगर आपको खुला पैकेट मिलता है जिसमें पंद्रह सीड होते हैं, और जो दूसरा होता है वो होता है बड़ा सा पैकेट। तो इस इन दोनों में से आपको जितने चाहिए उतने seeds आप बुला सकते हैं। तो मैं तो सिर्फ जो ऊपर वाला जो एसपी होता है तो वही, यानी पंद्रह seeds हमारे गार्डन के लिए सफिशिएंट हो जाते हैं, तो इसलिए मैं वही बुलाती हूँ। और देखिए इनके प्राइस भी कितने कम है, पंद्रह या बीस या पंद्रह रुपये से शुरुआत होती है और बहुत सारे ऐसे सौ डेढ़ सौ तक ये प्लांट है, तो ये भी आप बुला सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आ, इस साल आप भी अपना विंटर गार्डन बनाइए बिल्कुल मेरी गार्डन की तरह। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।